तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे झारखंड के सिमडेगा ज़िले के ठेठ itanagar ब्लॉक के बारे में। ये ब्लॉक करीब 611 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, करीब सत्तासी हज़ार के यहाँ पे जनसंख्या है। तो अब बात करते हैं ठेठ itanagar ब्लॉक के 10 सबसे बड़े गांव के बारे में। तो 10वें नंबर पे आता है टुकू पानी गुरगुर चुआ, जहाँ करीब तीन हज़ार तीन सौ अट्ठानवे लोग रहते हैं। ये सिमडेगा से करीब 3 किलोमीटर दूर है और ये केला घाट डैम के पास है और सिमडेगा के नज़दीक है ये डैम। तो 9वें नंबर पे आता है पैकपारा, जहाँ करीब 3419 लोग रहते हैं। ये ठेठ itanagar से करीब 38 किलोमीटर दूर है। जमुना खार, चिर्रा टोली, रेंगाली और गलसेरा इसके नज़दीकी गांव हैं। तो 8वें नंबर पे आता है ताराबोगा, जहां करीब तीन हज़ार चार सौ तिरसठ लोग रहते हैं। ये सिमडेगा से करीब 30 किलोमीटर दूर है और इसके आसपास बहुत सारे जंगल हैं। तो 7वें नंबर पे आता है जोरम, जहां करीब तीन हज़ार नौ सौ चौवन लोग रहते हैं। ये ठेठ itanagar से करीब 3 किलोमीटर दूर है। कुटनिया, अम्बा पानी, जाम पानी और कहू पानी इसके नज़दीकी गांव हैं। तो 6वें नंबर पे आता है मेरुमदेगा, जहां करीब चार हज़ार तीन सौ चार लोग रहते हैं। ये सिमडेगा से करीब 7 किलोमीटर दूर है और ये भी केला घाट डैम के पास है। तो 5वें नंबर पे आता है कोनपाला, जहां करीब पाँच हज़ार तीन सौ नौ लोग रहते हैं। ये ठेठ itanagar से करीब 30 किलोमीटर दूर है। इससे थोड़ी ही दूर जाने पर हमें एक बहुत ही सुंदर जलप्रपात मिलता है, वाटरफॉल, दनगद्दी वाटरफॉल उसे कहते हैं। तो चौथे नंबर पे आता है ठेठ itanagar, यहाँ करीब पाँच हज़ार चार सौ तेईस लोग रहते हैं। ये सिमडेगा से करीब 14 किलोमीटर दूर है और इसके पास में ही आपका ब्लॉक ऑफिस और हॉस्पिटल है और बहुत सारी जगहें हैं। तो तीसरे नंबर पे आता है घुटबहार, जहाँ करीब पाँच हज़ार चार सौ सत्ताईस लोग रहते हैं। ये ठेठ itanagar से करीब 10 किलोमीटर दूर है। मुरिया, मेरुमदेगा, केसरा और बिंजिया बंद इसके नज़दीकी गांव हैं। तो दूसरे नंबर पे आता है कुर्मिया, जहां करीब पाँच हज़ार छः सौ पैंसठ लोग रहते हैं। ये सिमडेगा से करीब 20 किलोमीटर दूर है और इसकी जो सबसे नज़दीकी नदी है वो साख नदी है। तो पहले नंबर पे आता है केरिया, जहाँ करीब छः हज़ार सात सौ इकतीस लोग रहते हैं। ये ठेठ नगर से करीब 22 किलोमीटर दूर है। ये झारखंड और ओडिशा के बॉर्डर पे है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और याद से मेरे को Instagram में ही फॉलो कर लेना। तो चलिए पे वीडियो को ख़त्म करते हैं।